इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ ट्यूब्स की टेस्टिंग के बारे में। जो फैलोपियन tubes होते हैं उनका क्या फंक्शन होता है और उनको हम कैसे टेस्ट कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कि ये जो ट्यूब्स होते हैं ये प्रेगनेंसी हेल्प होने में प्रेगनेंसी होने में कैसे हेल्प करते हैं। इन ट्यूब का फंक्शन होता है कि जो एग रिलीज़ हो रहा है इनको यहाँ से पिकअप करके ट्यूब्स के अंदर तक पहुँचाना है और स्पर्म्स यहाँ तक आते हैं स्विम होके और यहाँ पे फर्टिलाइजेशन होता है। उसके बाद दो से तीन दिन के बाद ये जो एम्ब्रियो फॉर्म होता है ये आपका ट्यूब से ट्रांसपोर्ट होके यूट्राइन कैविटी में जाके इम्प्लांट होता है। तो ट्यूब्स का नॉर्मल होना एनाटॉमी में और फंक्शन में, मतलब उसकी जो बनावट है वो भी नॉर्मल होनी चाहिए और उसका काम भी नॉर्मल होना चाहिए, तभी आपको नेचुरल प्रेगनेंसी हो सकती है। अगर आप प्रेगनेंसी के लिए ट्राई कर रहे हैं और आपकी शादी को एक साल हो गया है और ट्राई करते भी एक साल हो गया है और आप प्रेग्नेंट नहीं हो पा रही हैं, तो ये बहुत ज़रूरी हो जाता है कि आपके ट्यूब्स की टेस्टिंग की जाए। तो ट्यूब्स की टेस्टिंग हम कैसे करते हैं? नॉर्मल अल्ट्रासाउंड में ट्यूब्स नहीं दिखते हैं। अगर उन ट्यूब्स में सूजन है या उन ट्यूब्स में पानी भरा हुआ है तभी वो हमको अल्ट्रासाउंड में दिखते हैं। अदरवाइज़ इन ट्यूब्स को टेस्ट करने के लिए जो अलग से टेस्ट होते हैं वो क्या होते हैं? फर्स्ट टेस्ट होता है एचएसजी यानी हिस्टेरोसाल्पिंगोग्राफी। इसको, इस टेस्ट में हम क्या करते हैं, हम ट्यूब्स को एक्सरे में डाई द्वारा देखते हैं। हम पेशेंट को बुलाते हैं, इसमें कोई एनेस्थीसिया नहीं लगता है। इसमें हम नीचे सर्विक्स के द्वारा डाई को पुश करते हैं और एक्सरे में हम ट्यूब्स को विजुअलाइज करते हैं। दो से तीन फिल्म्स ली जाती है और हमको ट्यूब्स के ब्लॉक होने की लोकेशन और कौन सा ट्यूब ब्लॉक है ये भी हमको पता चल जाता है। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि किसी को अगर बहुत ज़्यादा पेन हुआ हो या और कोई वजह से अगर बायलैटरल स्पाज्म हो जाए ट्यूब्स का, दोनों तरफ से अगर ट्यूब सुकड़ जाए तो उन टेस्टिंग में रिपोर्ट गलत भी आ सकती है। इसके लिए हमको आगे की जो टेस्टिंग करनी होती है वो होती है लैप्रोस्कोपी। लैप्रोस्कोपी होती है डेफिनेटिव टेस्टिंग। अगर हमको प्रीवियस टेस्टिंग्स में कोई डाउट है तो हम लैप्रोस्कोपी में कंफर्म करते हैं। दूसरा जो टेस्ट होता है ट्यूब्स को देखने के लिए वो होता है एसएसजी यानी सोनोसैल्पिंजोग्राफी। इसमें क्या डिफरेंस है? इसमें डिफरेंस ये है कि ये जो टेस्टिंग होती है ये अल्ट्रासाउंड द्वारा होती है। ये हम ओपीडी में ही करते हैं और इसमें हम डाई की जगह नॉर्मल सलाइन डालते हैं और हम यूट्रस को अल्ट्रासाउंड में देखते हैं। ट्यूब्स को हम अल्ट्रासाउंड में नहीं देख सकते हैं, लेकिन जो पानी ट्यूब्स द्वारा कैविटी में आ रहा है, पीओडी में आ रहा है, वो हम देख सकते हैं और हमको ट्यूब्स के खुले होने का पता चल सकता है। तीसरा जो टेस्ट होता है वो होता है हिस्ट्रो कॉन्ट्रास्ट सोनोग्राफी मतलब हाइकोसी। ये जो टेस्ट होता है ये भी ओपीडी प्रोसीजर होता है, लेकिन नॉर्मल सलाइन की जगह हम इसमें डालते हैं डाई। तो इसमें क्या फ़र्क होता है, क्या एडवांटेज होता है, इसमें हमको ट्यूब्स भी दिख जाते हैं क्योंकि हम नॉर्मल सलाइन की जगह डाई डाल रहे हैं। तो ये जो प्रोसीजर होता है ये अभी एडवांस प्रोसीजर है और ये सब जगह अवेलेबल नहीं है, इसलिए हमको मोस्ट कॉमनली जो प्रोसीजर हम करते हैं वो होता है एचएसजी यानी हिस्टेरोसाल्पिंगोग्राफी। और अगर इन तीनों टेस्ट में से हमको डाउट होता है और हमको कंफर्म करना होता है ट्यूबल ब्लॉक का, तो हम लैप्रोस्कोपी द्वारा कंफर्म करते हैं। लैप्रोस्कोपी यानी दूरबीन की जांच से आपके ट्यूब्स को भी देख सकते हैं, ब्लॉकेज भी देखा जा सकता है और बच्चेदानी को भी देख सकते हैं, ओवरीज को भी देख सकते हैं। तो ये जो टेस्ट होता है ये गोल्ड स्टैंडर्ड होता है। Thank you.